मशूर संगीतकार खयाम का 92 साल की उम्र में हुआ निदन पी एम मोदी ने जताया दुख भारतिय सिनिमा के मशूर संगीतकार खयाम का सूमवार को मुंबई के एक अस्पताल में निदन हो गया वह 92 साल के थे खयाम लंबे वक्त से बीमार चल रहे थे उन्हें 10 दिन पहले फेपडो में संक्रमन के कारण जुहू स्थित सूजय अस्पताल के आईकू में भरती कराया गया था उनका अंतिमसंसकार मंगलवार को किया जाएगा खयाम का पूरा नाम मोहमद जाहूर खयाम भाश्मी था लेकिन फिल्म जगत में उन्हें खयाम के नाम से प्रसिधी मिली बलेवुड के दिगज कलाकारों ने उनके निदन पर शौक व्यक्त किया है इसके साथ ही पी एम मोदी ने भी खयाम के निगन पर गहरा दुख व्यक्त किया है पी एम मोदी ने ट्वीट करते हुए लिखा कि सुप्रसिध संगीतकार खयाम साहब के निदन से अत्यंत दुख हुआ है उन्होंने अपनी यादगार धुनों से अंगिनत गीतों को अमर बना दिया उनके अप्रतिम योगदान के लिए फिल्म और कला जगत हमेशा उनकारणी रहेगा दुख की इस घड़ी में मेरी संवेद नाएं उनके चाहने वालों के साथ है बता दें कि खयाम को कभी कभी और उम्राम जान जैसी फिल्मों के लिए फिल्म फियर आवार्ड मिला था खयाम ने अपने करियर की शुरुआत 1947 में की थी